अस्सलाम वालेकुम टीम वकार की तरफ से। अगर आप Trading करना चाहते हैं और अच्छी Trading करके इनामात जीतना चाहते हैं तो उसके लिए आपने Bitget एक्सचेंज पे अकाउंट बना लेना है, क्योंकि आने वाले टाइम में हम एक चैलेंज स्टार्ट करने वाले हैं। हंड्रेड डॉलर से one thousand dollar, one thousand dollar से टेन थाउजेंड डॉलर्स और टेन थाउजेंड डॉलर से वन लाख डॉलर्स और वन लाख डॉलर से वन मिलियन डॉलर्स। तो ये चैलेंज हम Bitget एक्सचेंज पे स्टार्ट करेंगे। तो आप लोग जितना जल्दी हो सके न्यू बिल्कुल फ्रेश अकाउंट आपने यहाँ पे बना लेना है, क्योंकि सारी जो Trading होगी वो Bitget एक्सचेंज पे होगी और यहाँ पे जो भी ट्रेड होगी वो आपने किसी और एक्सचेंज पे नहीं लेनी, क्योंकि अगर आप ये ट्रेड किसी और एक्सचेंज पे लेंगे तो आपको ट्रेड में मसला हो सकता है। तो जल्द से जल्द आप अकाउंट बना लें। जहां आप वीडियो देख रहे हैं वहां पे आपको एक रेफरल लिंक दिखाई दे रहा होगा, Waqar Zaka का रेफरल लिंक है। उस रेफरल लिंक के थ्रू आपने अकाउंट बनाना है जिसका Referral code है नाइन डब्ल्यू ओ क्यू। इस रेफरल लिंक से अकाउंट बनाने का फ़ायदा ये होता है कि आपको Trading के अंदर यहाँ पे डिस्काउंट मिलता है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। आज जो हमारा मेन टॉपिक है वो है वॉलेट। वॉलेट क्या होता है बेसिकली क्रिप्टो की दुनिया में? वॉलेट उसे हम कहा जाता है, ये एक डिजिटल वॉलेट होता है जिसके अंदर हम क्रिप्टो करेंसी को सेव करते हैं। सिंपल वर्ड में जो वॉलेट होता है क्रिप्टो की दुनिया में उसको ये कहा जाता है कि ऑनलाइन वॉलेट है जिसके अंदर हम अपनी डिजिटल करेंसी को सेव करते हैं। तो इस तरीके के बहुत सारे वॉलेट्स होते हैं। एक होता है कि आप एक्सचेंज के अंदर आपने अपना फ़ंड रखा हुआ होता है, अगर कल कला को एक्सचेंज भाग जाती है तो वो आपका फ़ंड चला जाता है। तो इसलिए कहा जाता है कि आपकी जो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होती है वो हमेशा आपके पर्सनल वॉलेट में होनी चाहिए। तो पर्सनल वॉलेट कौन-कौन से होते हैं, किस तरह के होते हैं? पर्सनल जो वॉलेट होते हैं वो बहुत तरह के होते हैं, जिसमें से कुछ की मैं आपको एग्जांपल दे के समझाता हूँ। जिसमें सबसे जो कॉमन है वो है मेटामास्क। मेटामास्क है, इसके अलावा ट्रस्ट वॉलेट है, फैंटम वॉलेट है, कॉइन बेस का वॉलेट है, एलेक्स। ये एलेक्स जो है ये बिटकॉइन के लिए है। बाकी जितने वॉलेट्स हैं वो सब भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बिटकॉइन के लिए आप एलेक्स को यूज़ करेंगे। तो ये बहुत सारे जो वॉलेट्स होते हैं ये आप फ्री में डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं, इसके कोई चार्जेस नहीं होते। सिंपली आपने क्या करना होता है, जैसे आपने हम मेटामास्क की एग्जांपल लेते हैं कि आप एक कॉइन को लॉन्ग टर्म होल्ड करना चाहते हैं एग्जांपल के तौर पे, तो आपने मेटामास्क को डाउनलोड करना है। अपनी कंप्यूटर में भी आप ये कर सकते हैं, मोबाइल में भी कर सकते हैं। अगर आप ये कंप्यूटर पे करते हैं तो आपने मेटामास्क की एक्सटेंशन को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। जब आप मेटामास्क की एक्सटेंशन को डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद आपकी एक्सटेंशन जब इंस्टॉल हो जाती है तो इस तरह से आपके पास आ रहा होता है मेटामास्क का। कि ये मैं आपको पूरा प्रोसेस बता रहा हूँ कि आप अपना वॉलेट कैसे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जब आपने एक्सटेंशन को डाउनलोड कर दिया, लाजमी नहीं है कि आप मेटामास्क करते हैं, आप ट्रस्ट वॉलेट भी कर सकते हैं। ये भी सबका प्रोसेस सेम होता है सब वॉलेट्स का। यहाँ से सिंपली एक्सटेंशन आपने डाउनलोड करनी है और आपने अपनी एक्सटेंशन को ऐड कर देना है, फिर सबका प्रोसेस इसी तरीके से सेम होता है। तो हम मेटामास्क की एग्जांपल यहाँ पे यूँ लेके चल रहे हैं कि ये ईजी रहेगा आप लोगों के लिए। तो मेटामास्क हमने डाउनलोड कर लिया, फिर उसके बाद जब आप डाउनलोड कर लेंगे तो इंस्टॉल करने के बाद इस तरह से आपके पास मेटामास्क आ रहा होगा। आपने यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपसे वो क्वेश्चन पूछेगा कि क्या आपके पास पहले से सीड फ्रेज है। सीड फ्रेज क्या होता है? सीड फ्रेज एक 24 वर्ड्स का एक समझ लें आप की है, ठीक है। ये आपके मेटामास्क की की होती है, ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है। अगर आपकी की कहीं खो जाती है या आपने उसको नोट डाउन नहीं किया हुआ तो आप कभी भी अपने कॉइन्स को रिकवरी नहीं कर सकते, क्योंकि जो वॉलेट है अगर आप इसकी की को खो देंगे तो अपने कॉइन्स को भी खो देंगे। तो इस बात का आपने हमेशा ख्याल रखना होता है कि जब भी आप मेटामास्क का अकाउंट क्रिएट करें तो उसकी की की आपने ख़ास तौर पे यहाँ पे संभाल के रखना होता है। तो यहाँ पे हमसे दो सवाल करता है कि यहाँ पे आपके पास ऑलरेडी की है तो आप उसे इंपोर्ट वॉलेट यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन अगर आप बिल्कुल फ्रेश बना रहे हैं तो आपने क्रिएट वॉलेट पे क्लिक करना है। अब अगर आप बिल्कुल फ्रेश बना रहे हैं तो आपने यहाँ पे क्रिएट वॉलेट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद मेटामास्क कहेगा कि आपने अब अपना एक पासवर्ड सेट करना है, तो वो पासवर्ड आप कोई भी सेट कर सकते हैं और आपने चेक लगा के क्रिएट पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद मेटामास्क के अंदर आगे आपको जो, अगर आप न्यू अकाउंट बना रहे हैं तो सीक्रेट रिकवरी फ्रेज यहाँ पे आपको दिया जाएगा। आप जब इस लॉक पे क्लिक करेंगे तो वो जो की होगी वो आपके सामने आ जाएगी और उस की को आपने कहीं नोट डाउन करके रख लेना है और ये की आपने कभी भी किसी से शेयर नहीं करनी है। ये आप कभी शेयर करेंगे तो आपका वॉलेट हैक हो जाएगा। तो ये इस की की हिफाजत आपने हमेशा करनी है। तो उसके बाद जब आप इस पर लॉक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वर्ड्स आ जाएंगे। वो आपसे पूछेगा कि आप जो की है वो 12 वर्ड्स की रखना चाहते हैं 24 वर्ड्स की, वो आपके ऊपर डिपेंड है आप कौन सी रखते हैं। तो यहाँ पर अगर हम 12 वर्ड की या 24 की की सेलेक्ट करते हैं तो उसके बाद हमारे सामने आ जाएगी। फिर हम करेंगे नेक्स्ट। जब इसे हम नेक्स्ट करेंगे तो इस तरह से हमारे सामने की आ जाएगी। इसको आपने सेव कर लेना है अपने पास कहीं। फिर उसके बाद यहाँ पे जब आप आपने यह करना है, वो जो की आपको बताई गई है ऊपर वो आपने यहाँ पे आके ऐड कर देनी है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे आके ऐड कर देनी है सेलेक्ट करके। जब आपकी की ऐड हो जाएगी तो मेटामास्क आपके पास यहाँ पे शो हो रहा होगा। जब आप उसे क्लिक करेंगे तो वो इस तरह से यहाँ पे आपके पास ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे ये आपका अकाउंट शो हो रहा होगा यहाँ पे, और यहाँ पे आपका एक एड्रेस शो हो रहा होगा। तो मेटामास्क के अंदर आप चेन्स को ऐड कर सकते हैं, आप इथीरियम की चेन को ऐड कर सकते हैं, आप B N B smart chain add कर सकते हैं, पॉलीगॉन की चेन ऐड कर सकते हैं, बहुत सारी चेन्स हैं जो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसका जो तरीका होता है वो डिफरेंट होता है, हर चेन को ऐड करने का जो तरीका होता है। ये आपका एक एड्रेस होता है, ये आपका पब्लिक एड्रेस कहा जाता है इसे कि अगर आप कहीं से कॉइन मंगा रहे हैं तो यहाँ से आपने अपने एड्रेस को कॉपी करना होता है। अब यहाँ पे जब आपका मेटामास्क का अकाउंट बन गया तो बाद में जब कभी आप मेटामास्क की एक्सटेंशन को रिमूव कर देते हैं, उसके बाद जब आप अगेन एक्सटेंशन को ऐड करते हैं तो वो जब आपसे की मांगेगा, सीड फ्रेज मांगेगा, तो यहाँ पे इस तरह से आपने आपसे इस तरीके से ब्लैंक एक कॉलम दिया जाएगा, उसमें आपने अपना सीड फ्रेज रखना होगा और जो आपने यहाँ पे लास्ट पासवर्ड सेट किया था वो आपने यहाँ पे ऐड करना होगा। फिर जब आप इंपोर्ट करेंगे तो मेटामास्क अगेन आपका ओपन हो जाएगा। अब बात करते हैं कि मेटामास्क को किस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप किसी वेबसाइट पे गए, वहाँ पे आपने अपना मेटामास्क को कनेक्ट किया। अब जैसे हम यहाँ पे ओपन सी की एक एग्जाम्पल लेते हैं कि भाई आपका मेटामास्क बन गया, उसकी एक्सटेंशन भी आपने ऐड कर ली। तो अब आपने जब मेटामास्क बना लिया तो उस एक पर आपके पास एक्सटेंशन पे मेटामास्क शो हो रहा होगा। तो आप एग्जाम्पल के तौर पे ऐसे ओपन सी वेबसाइट है, ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, ऐसे ओपन सी है, यहाँ पे एनएफटी ट्रेड होती है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे लॉगिन पे मैं क्लिक करूँगा तो मुझसे यहाँ पे मेटामास्क का बोलेगा कि आप अपना मेटामास्क कनेक्ट करें, फिर उसके बाद आप यहाँ पे एनएफटी को ट्रेड कर सकते हैं। तो इससे क्या हुआ कि मेरा मेटामास्क इस वेबसाइट से कनेक्ट हो गया। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि मैंने एग्जाम्पल के तौर पे कोई एनएफटी ट्रेड कर ली। अब जो मेरा मेटामास्क है उसको मैंने लॉग आउट तो कर दिया, लेकिन वो इस वेबसाइट से जब भी लिंक रहेगा तो उस लिंक को रिमूव करना ज़रूरी होता है। हर वेबसाइट पे आपने अपना मेटामास्क को कंटिन्यू कनेक्ट नहीं रखना होता। तो उसके लिए सिंपल तरीका यहाँ पे ये होता है कि आप जब कनेक्ट कर लेते हैं, कनेक्ट करना भी बिल्कुल ईजी है। आपने जैसे मैंने आपको बताया मेटामास्क पे सेलेक्ट किया, पासवर्ड डाला, नेक्स्ट करेंगे तो आपका मेटामास्क इस तरीके से कनेक्ट हो जाएगा, कनेक्ट का ऑप्शन आएगा। जब वेबसाइट पे कनेक्ट हो गया, आपने एग्जाम्पल के तौर पे वो वेबसाइट यूज़ कर ली, फिर उसके बाद आपने उस वेबसाइट को रिमूव करना होता है। रिमूव करने का सिंपल तरीका होता है, मेटामास्क पे क्लिक करेंगे, ये थ्री डॉट यहाँ बने हुए आ रहे होंगे, यहाँ पे आके कनेक्टेड साइट्स लिखा आएगा। आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो आपके पास वो सारी साइट शो हो जाएंगी जो आपके मेटामास्क के साथ कनेक्ट हुई होती हैं, या लास्ट आपने जहाँ जहाँ मेटामास्क कनेक्ट किया होता है, तो उन्हें आपने डिस्कनेक्ट ज़रूर करना होता है। तो इस तरीके से आपका जो मेटामास्क है फिर वो वहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि आपने मेटामास्क बना लिया, आपको उसकी वैल्यू पता चल गई। अब आप मेटामास्क के अंदर किसी कॉइन को ऐड कैसे कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपने मेटामास्क बनाया और आपने अगर कॉइन्स उसमें सेंड कर दिए तो वो कॉइन्स आपके पास शो नहीं होंगे जब तक आपने उसे मेटामास्क के अंदर ऐड नहीं किया होगा। अब यहाँ पे हम जैसे चेन लिंक की एग्जांपल लेते हैं, जैसे मैंने चेन लिंक का यहाँ पे ओपन कर लिया कॉइन मार्केट कैप पे आके, तो यहाँ पे मुझे ये ऑप्शन दे रहा है कि ऐड टू मेटामास्क। जब मैं इसे ऐड टू मेटामास्क पे क्लिक करूँगा तो वो जो चेन लिंक का यहाँ पे जो एड्रेस है वो मेरे मेटामास्क में ऐड हो जाएगा। फिर मैं चेन लिंक को भेजूंगा तो ये जो मेटामास्क के अंदर है मेरे चेन लिंक शो हो जाएंगे। इसी तरीके से अगर आप ट्रस्ट वॉलेट यूज़ करते हैं तो ट्रस्ट वॉलेट पे आपने यहाँ पे क्लिक करना होता है, तो आप यहाँ पे ट्रस्ट वॉलेट को भी ऐड कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आप मेटामास्क यूज़ कर रहे हैं कि आप ट्रस्ट वॉलेट यूज़ कर रहे हैं, या आप पे डिपेंड करता है तो आप कौन सा वाला यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप जो भी यूज़ कर रहे हैं उसको आपने यहाँ पे ऐड टू मेटामास्क पे आके यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पे उसके बाद किसी भी एक्सचेंज पे आके आप किस तरीके से यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे डिसेंट्रलाइज की अगर हम बात करें तो यूनी स्वैप है, पैनकेक स्वैप है। तो यहाँ पे आके आपने अगर ट्रेड करनी है, कोई आपने कॉइन ख़रीदना है या बेचना है, तो उसका सिंपल तरीका क्या है कि आपने अपने मेटामास्क को यहाँ पे आके कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक किया। जैसे ही आप कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करेंगे तो आपका मेटामास्क कनेक्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद आप यहाँ पे ट्रेड पे आए, तो ट्रेड पे आने के लिए आप जैसे ही स्वैप पे क्लिक करेंगे, ये मैं एक तरीका बता रहा हूँ कि मेटामास्क के थ्रू आप किस तरह से किसी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पे आके ट्रेड कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे मैं आया, मैंने कनेक्ट वॉलेट किया। अब एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पे यूएसडीटी को सेलेक्ट कर दिया और मैं चाहता हूँ यूएसडीटी के बदले यहाँ पे मैं चेन लिंक को ख़रीद लूँ, तो यहाँ पे मैंने चेन लिंक सेलेक्ट कर दिया। अब मैं चाह रहा हूँ कि मैं फिफ्टी डॉलर का यहाँ पे चेन लिंक बाय कर लूँ, तो यहाँ पे मैंने फिफ्टी सेलेक्ट किया। तो यहाँ पे मुझे दिखा रहा है कि इतने चेन लिंक आपके पास आ जाएंगे। जब आप कनेक्ट वॉलेट कर लेंगे तो यहाँ पे आपके पास ये कनेक्ट वॉलेट का ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, और आप जब इसे यहाँ पे फिफ्टी सेलेक्ट करके यहाँ पे स्वैप करेंगे तो आपके पास चेन लिंक आ जाएगा। यहाँ पे आपके पास सारी डिटेल आ रही होगी कि इतने रिसीव होंगे, ट्रेडिंग फ़ी ये है, इस तरह से। फिर जब आप यहाँ पे ट्रेड कर लें तो अगेन आपने यहाँ पे आके सेम प्रोसेस करना होता है। कनेक्टेड साइट पे गए आप और आपने यहाँ से इसे डिस्कनेक्ट कर दिया और जो कॉइन्स हैं वो आपने अपने वॉलेट में ही होल्ड कर लिए। तो इस तरह से यहाँ पे आपने इसको रिमूव कर देना होता है। अब यहाँ पे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ कि ये जो सीक्रेट फ्रेज़ है, एग्जाम्पल के तौर पे आपने मेटामास्क के ऊपर यहाँ पे अकाउंट बनाया। अब कल को अगर मेटामास्क की कंपनी भाग जाती है या बंद हो जाती है किसी वजह से, तो जो आपका सीक्रेट फ्रेज़ है उसको आपने हमेशा संभाल के रखना होता है, क्योंकि अगर वो आपसे मिस हो गया तो फिर आप कभी भी अपने कॉइन्स की रिकवरी नहीं कर सकते। अब ये जो कंपनी है मेटामास्क, अगर ये बंद हो जाती है, लेकिन अगर आपके पास आपकी सीड फ्रेज है तो वो आप किसी और वॉलेट पे भी जाके सेम सीड फ्रेज जब आप डालेंगे तो आप उसे वहाँ से जब भी रिकवरी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो कॉइन्स हैं सिर्फ डिस्प्ले पे शो हो रहे होते हैं, असल में जो कॉइन्स होते हैं वो ब्लॉकचेन के ऊपर होते हैं। तो इसलिए बिल्कुल आप अपना पर्सनल वॉलेट यूज़ कर सकते हैं, सीड फ्रेज आपने संभाल के रखना होता है। तो इस बात का आपने हमेशा यहाँ पे ख्याल रखना होता है। और एक चीज़ यहाँ पे जो आपने एक और नोटिस करनी है वो ये कि हैकिंग से आपने बचना है। अगर आपको कोई ऐसा लिंक आता है जिस पे आप क्लिक करते हैं और वो आपसे सीड फ्रेज मांगता है, तो इसका मतलब वो आपके ऊपर एक हैकिंग यहाँ पे अटैक किया जा रहा है। तो आपने ऐसे लिंक्स को कभी भी क्लिक नहीं करना होता। और जो आपका सीड फ्रेज, अगर कोई भी वेबसाइट आप जाके कनेक्ट करते हैं वो आपसे सीड फ्रेज मांग रही है, तो आपका मेटामास्क हैक हो जाएगा और आपके जो कॉइन्स हैं वो सारे यहाँ पे ज़ाया हो जाएंगे। तो कोई भी आपसे अगर सीड फ्रेज मांगता है तो आपने अपना सीड फ्रेज कभी भी किसी को नहीं देना है। तो इस तरीके से आप अपना पर्सनल वॉलेट यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं।
तो जो भी आपकी लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट होती है उन्हें हमेशा आपने अपने पर्सनल वॉलेट के अंदर रखना होता है। एक्सचेंज पे हमेशा आपने वो फंड लेके जाना होता है जिससे आप ट्रेड कर रहे हैं, और जो लॉन्ग टर्म आपकी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आपने की हुई होती है उसे हमेशा आपने अपने पर्सनल वॉलेट में रखना होता है। तो I hope आपको आज वॉलेट का लेक्चर क्लियर होगा। Thank you so much.